ACL टीयर के घरेलू उपचार क्या हैं और आप घर बैठे-बैठे ACL टीयर को कैसे ठीक कर सकते हैं घरेलू नुस्खों से, आज हम इसी पे बात करेंगे। मेरा नाम Dr. Manu Bora, मैं एक ऑर्थोपेडिक सर्जन और आर्थ्रोस्कोपिक एक्सपर्ट हूँ, टीम ऑर्थोस्पोर्ट, बॉम्बे, बैंगलोर, गुड़गांव। सो दोस्तों, ACL हमारे घुटने में एक लिगामेंट रहता है। कई बार ये चोट लगने के कारण, गिरने के कारण, पैर ट्विस्टिंग के कारण, एक्सीडेंट में, स्पोर्ट्स में टूट जाता है और आपको लचक आती है, जिसमें आपका पैर जब आप हाई एंड एक्टिविटी करते हैं, रनिंग, जंपिंग, तो वो हिलता है। अब बहुत सारे लोग इसको घर पे कैसे ठीक कर सकते हैं, बहुत सारे क्या-क्या नुस्खे हैं हमारे इंडिया के अंदर, आज हम उससे बात करें। तो कई लोग क्या करते हैं, इसको बिल्कुल रेस्ट दे देते हैं, बिल्कुल आराम। अगर आपका ACL टूट गया और आपने इसको रेस्ट दे दिया, इसको हिला नहीं रहे, हिलाने से आपको लगता है ज़्यादा टूटेगा। कई बार आप वे-, वैद्य हकीम के पास जाते हैं, वो भी कहते हैं आप यार रेस्ट दे दो। रेस्ट देने से क्या होगा दोस्तों, ACL ठीक नहीं होगा, आपकी मांसपेशियां कमज़ोर पड़ जाएगी, आपके मसल्स वीक हो जाएंगे, साथ में आपका घुटना भी जाम हो सकता है। दूसरा घरेलू नुस्खा जो लोग अपनाते हैं, वो कुछ लेप लगा लेते हैं हल्दी का, पत्ती का, और उसको बांध देते हैं। उससे दोस्तों क्या होता है कि ACL की हीलिंग नहीं होती है, उससे आपकी जो स्किन है वो इरिटेट हो सकती है। हो सकता है कि जो लेप लगाया है, जो पट्टी लगाई है, वो आपकी स्किन को ख़राब कर दे, उसमें पिंपल्स आ सकते हैं, उसमें फोड़े फुंसी हो सकते हैं, उसमें इन्फेक्शन हो सकता है। उस कंडीशन में अगर आप बाद में ऑपरेशन कराते हैं तो इन्फेक्शन के हाई चांसेस रहते हैं। तो वो घरेलू नुस्खा भी इतना काम का नहीं है। कुछ लोग बोलते हैं कि हम नॉनवेज बढ़ा दें, शायद प्रोटीन ले लें तो हमारा ACL बन जाएगा। तो दोस्तों, नॉनवेज बढ़ाने से ACL नहीं बनने वाला। वो आपको एक प्रोटीन की एक फिक्स मात्रा लेना बहुत इंपॉर्टेंट है, उतनी ही लीजिए, ज़्यादा लेने से आपको ही नुकसान हो सकता है, तो उसका भी कोई फ़ायदा नहीं है। कुछ लोगों को लगता है कि दही कम कर दें, दही खाने से कुछ हो जाएगा। तो दोस्तों, दही खाना बड़ा अच्छा रहता है, प्रोबायोटिक होता है, बहुत सारे बैक्टीरियाज मिलते हैं, साथ में is a rich source of calcium. तो दही बहुत अच्छा रहता है, वो आपके ACL को तो ठीक नहीं करेगा, पर आपके हेल्थ बेनिफिट्स के लिए दही काफ़ी अच्छा है, अच्छा है। कई लोग बोलते हैं खरोड़े के सूप पीने से आपका ACL ठीक हो जाएगा। तो दोस्तों, खरोड़े के सूप पीने से भी आपका ACL ठीक नहीं होगा। ACL ऐसा कोई सब्सटेंस नहीं है खाने का जो हम मुंह से खाएं और मैं डायरेक्ट वो जो सब्सटेंस है, चाहे वो खरोड़े का सूप हो या कोई मल्टीविटामिन की गोलियां हो या फिर प्रोटीन हो या फिर कोई और गोली हो, वो तुरंत जाए आपके ACL में और आपका ACL बना दे। वो वैसा दवाई या कुछ भी खाने के सब्सटेंस अवेलेबल नहीं है इस दुनिया में जो मुंह से खाने के बाद डायरेक्ट ACL में जाएंगे और आपका ACL बना देंगे। प्लास्टर लगा लें, प्लास्टर लगाने से, पट्टा लगाने से ACL ठीक हो जाएगा, चांसेस बहुत कम है। प्लास्टर लगाने से आपकी मांसपेशियां कमज़ोर पड़ जाएगी, पट्टा लगाने से आपकी मांसपेशियां कमज़ोर पड़ जाएगी, आपका घुटना जाम हो जाएगा। सो इनफैक्ट ठीक होने के बजाय आप और ख़राब हो सकते हैं। बहुत सारी आयुर्वेदिक मेडिकेशंस आती है, बहुत सारे आयुर्वेदिक नुस्खे आते हैं, वो भी खाने से आपका ACL ठीक नहीं होगा, क्योंकि ऐसी कोई दवा नहीं है जो ACL में जाके ACL को बना दे। पहलवान के पास जाना, पहलवान जाके लोग अपनी हड्डी मुड़वा के दम लगवा के उसको सेट करवा देते हैं कि हाँ उससे ACL बन जाएगा। तो दोस्तों ऑलरेडी आपके घुटने में इंजरी हो रखी है, आप पहलवान से जाके अपना घुटने को और हिलवाओगे, मुड़वाओगे, तो देखो शायद ज़्यादा ख़राब हो जाए, अच्छी होने की तो बात नहीं है। उसके बाद वो आपको रेस्ट पे डाल देगा, पट्टा बांध देगा, उससे आपकी चमड़ी भी ख़राब हो सकती है और आपका घुटने की मांसपेशियां भी ख-, ख़राब हो जाएगी और आपका घुटना जाम भी हो जाएगा। सो पहलवान के पास ना जाएं अगर आपका ACL टूटा है। तो आखिर कौन से वो घरेलू नुस्खे हैं जो मैं अपना सकता हूँ मैं अपना ACL ठीक करने के लिए, अब उस पर बात करते हैं। दोस्तों अगर आपको नी में इंजरी हुई है तो सबसे पहले आप इसमें बर्फ़ की सिकाई कर सकते हैं, घरेलू नुस्खा, ताकि आपकी सूजन कम हो, आपको दर्द में आराम मिले। दूसरा, एक ऑर्थोपेडिक सर्जन के पास जाइए और उनसे सलाह लीजिए कि आखिर इंजरी को कैसे ठीक करना है। अगर आप नहीं जा पा रहे हैं, आपके घर से बहुत दूर रहते हैं, आप अफोर्ड नहीं कर पा रहे हैं, कोई भी रीज़न है, आप अच्छे सर्जन से नहीं मिल पा रहे हैं, तो अपने घुटने में हल्की हल्की एक्सरसाइजेस चालू कीजिए, इसको रेस्ट मत दीजिए। आइसोमेट्रिक एक्सरसाइज कर सकते हैं जिसमें बिना घुटने को मोड़े बहुत सारी एक्सरसाइजेज हो सकती है। सो आइसोमेट्रिक एक्सरसाइज कर सकते हैं, धीरे धीरे हम घुटना बेंड करना चालू कर सकते हैं। इससे क्या होगा, आपकी मांसपेशियां मजबूत बनी रहेगी, डिजनरेट नहीं होगी, आपका घुटना भी जाम नहीं होगा। सो अगर आप डॉक्टर से नहीं मिल पा रहे हैं, आप एमआरआई नहीं करा पा रहे हैं इमीडिएटली, और आपको उतनी ज़्यादा तकलीफ नहीं है कि आप बिल्कुल पाँव भी नहीं बैंड पाए, तो आप धीरे धीरे अपना पाँव बैंड करना चालू कीजिए, घुटने को जाम मत होने दीजिए और कुछ सिंपल सिंपल एक्सरसाइजेस कीजिए जो आपको यूट्यूब पे अवेलेबल है। हमने भी ACL को हील करने की एक्सरसाइजेस का वीडियो बना रखा है, वो देख सकते हैं कौन सी एक्सरसाइजेस करनी है। तो एक्सरसाइजेस करनी है, डॉक्टर से मिलना है, एमआरआई करनी है, नॉर्मल डाइट लेनी है जिसके अंदर जो भी ज़रूरी होती है सब तरह के विटामिन वगैरह वो लेने, और एमआरआई में जो रिपोर्ट आए उसके हिसाब से डॉक्टर तय करेगा कि सबसे अच्छा क्या रहेगा आपके लिए, क्या हम बिना सर्जरी के ठीक कर सकते हैं पीआरपी, या फिर हमें इंटरनल ब्रेस सर्जरी करने की ज़रूरत है। सर्जरी में भी आपको ACL रिपेयर सर्जरी की ज़रूरत है, ACL रिकंस्ट्रक्शन सर्जरी की ज़रूरत है। कौन सी सर्जरी सबसे अच्छी है उसके लिए आप हमारे बाकी वीडियोस देख सकते हैं। अगर आप फिर भी आपको कोई भी डाउट है तो आप हमें अपनी हमारी रिपोर्ट भेजिए, उसका डिटेल में स्टडी करके मैं बताऊंगा सबसे अच्छा इलाज क्या रहेगा आपके लिए।